आप सभी लोग देखते होंगे समय समय पर ये चिड़िया भी देश में और दुनिया भर में चर्चा का विषय बनी रहती थी। इसका नाम है ट्विटर और हम लोग सोशल साइट मीडिया ट्विटर की बात कर रहे हैं। अभी आप लोगों ने देखा होगा कि एलन मस्क ने इसे खरीद लिया है और अब ये चिड़िया आप कह सकते हैं कि उनकी चिड़िया हो चुकी है। तो आज हम लोग इस चिड़िया के इतिहास के बारे में जानेंगे और कि कब ये अस्तित्व में आई, यानी कि ट्विटर का इतिहास क्या रहा है और इसके यूजर्स के बारे में हम लोग बात करेंगे। भारत में कितने यूजर्स हैं, इसे कितने उपयोग करता है भारत के, और टॉप पर कौन सा देश बना हुआ है उस पर भी बात करेंगे, और किस तरह से इस पर अकाउंट बना सकते हैं आप लोग, और कौन-कौन से फीचर्स मिलते हैं आपको ट्विटर पर, उन सब पर हम लोग एक सामान्य जानकारी ले लेंगे। तो आप सभी देख रहे होंगे अपने स्क्रीन पर और एलन मस्क भी आप लोगों को देख रहे होंगे। और आप देखिए कि इक्यासी दशमलव तीन मिलियन इनके फॉलोअर्स हैं, आप समझ रहे हैं। तो इसीलिए आप कह सकते हैं कि इन्होंने इसे खरीद लिया है और अब इन पर, इस पर इनका राज हो गया है। तो वैसे आपको बता दूं कि सोशल मीडिया जो साइट है आपकी ट्विटर, इसके यूजर्स सबसे ज़्यादा आपको अमेरिका में देखने को मिलेंगे। कहाँ? यूएसए में देखने को मिलेंगे और संयुक्त राज्य अमेरिका आप लोगों को यहाँ देखने को मिलेगी, ठीक है। और उसके बाद आप देखेंगे दूसरे नंबर पर आपका जापान है। जापान देखें आप तो जापान आपको ये देखने को मिल जाएगा मैप में। और भारत आप देखेंगे तीसरे नंबर पर है। भारत में आप देखेंगे तो तेईस दशमलव छः मिलियन यूजर्स आपको देखने को मिलेंगे, यानी कि लगभग आप कह सकते हैं कि तेईस चौबीस करोड़ लोग ट्विटर को यूज करते हैं भारत में। और आपको बता दूं एलन मस्क की अगर बात करें हम लोग तो आपको मालूम होना चाहिए कि इनका जन्म साउथ अफ्रीका में 28 जून 1971 को हुआ था। और 1971 वही वर्ष है जब आपने देखा होगा कि भारत और पाकिस्तान के बीच युद्ध हुआ था। और आप सभी जानते हैं कि बांग्लादेश एक नया देश उभर के आया हुआ था। उस समय हमारे देश में प्रधानमंत्री थी हमारी इंदिरा गांधी, जो एकमात्र पहली आप कह सकते हैं कि महिला प्रधानमंत्री थी। अगर हम लोग इस सौदे के बारे में बात करें जो एलन मस्क और को ट्विटर के खरीदते समय हुआ है, तो आप देखेंगे दुनिया के सबसे अमीर शख्स और टेस्ला के सीईओ हैं एलन मस्क। इन्होंने आखिरकार ट्विटर को खरीदने की डील फाइनल कर ली है। और यह डील आप देखें 44 अरब डॉलर, यानी कि करीब आप देखें तीन दशमलव सैंतीस लाख करोड़ रुपए में हुई है।
और ट्विटर के बिक जाने की खबर की पुष्टि खुद ट्विटर ने की है और काफ़ी दिनों से इस बात को की चर्चा भी हो रही थी और ट्विटर को एलन मस्क खरीद लेंगे और इसे लेकर बहुत सारे विवाद भी हो रहे थे। बहुत से ऐसे लोग थे जो इस डील के खिलाफ भी थे, लेकिन आखिरकार यह डील हो ही गई है। और आप सभी को लोगों को एक और बात बता देता हूँ, देखिए अब पैसे से सब कुछ होता है। अभी आप देखिए कि इनसे और अच्छा कोई खरीदार आएगा तो ये भी बेच देंगे उसे, क्योंकि प्रॉफिट की सबको ही सोचता है। आप समझ रहे हैं आप लोग। आप देखेंगे कि वैसे तो आप देखें कि हम लोग फेसबुक यूज करते हैं, इंस्टाग्राम यूज करते हैं, तरह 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 के हम लोग सोशल साइट्स यूज करते हैं, लेकिन हम लोग इनके बारे में जानते कम हैं कि ये कम कब आए हुए थे, कब इनकी स्थापना हुई, पहली बार कब ये उपयोग किए गए थे। तो कई बार हमें ऐसी चीज़ों के बारे में जानकारी भी नहीं होती है। और आप देखते होंगे कि जो हम ज़िंदगी में रोज़मर्रा की ज़िंदगी में इस्तेमाल भी करते हैं। और दुनिया की पॉपुलर माइक्रो ब्लॉगिंग और सोशल साइट ट्विटर की है। दरअसल 21 मार्च ही के दिन ट्विटर की शुरुआत हुई थी। आपको बता दूं कि 21 मार्च 2006 को पहला ट्वीट किया गया था। तो आपसे अगर पूछे कि इसकी स्थापना कब हुई थी तो आप कह सकते हैं 21 मार्च 2006 की बात है। ट्विटर को के को फाउंडर ने किया था पहला ट्वीट। ट्वीट पर सबसे पहला ट्वीट कंपनी के को फाउंडर और सीईओ जैक डोर्सी ने लिखा था। जैक डोर्सी ने ट्वीट किया था कि just setting up my T W T T R, और उस समय ट्विटर का नाम टी डब्ल्यू टी टी आर हुआ करता था। जुलाई 2006 में ट्विटर को यूजर्स के लिए लॉन्च किया गया था और पूरी दुनिया भर में ट्विटर के करोड़ों यूजर्स हैं। और ऐसा माना जाता है कि देखिए 330 मिलियन लगभग आप देखिए इसके टोटल यूजर हैं। तो आप समझ सकते हैं कि एक बहुत बड़ी सोशल मीडिया साइट्स कह, कह सकते हैं आप लोग। हमारे देश के जो भी पॉपुलर नेता हों या आप देखिए एक्टर्स हों या और कोई भी व्यक्ति हो, वो सभी आपको ट्विटर पर ज़रूर देखने को मिल जाएंगे। और आजकल हमारे देश की आधे से अधिक राजनीति ट्विटर के जरिए होती है। एक नेता ट्वीट करता है, फिर उसी पर आप देखते होंगे कि भिड़ जाते हैं वो लोग। और मुझे लगता है कि लोगों को भी इसका कई फायदे मिले हैं। आपकी समस्या, आपके क्षेत्र में कोई समस्या है, आपने देखा होगा कि आप लोग उसकी फ़ोटो लेकर वीडियो बनाकर प्रधानमंत्री साहब को टैग कर सकते हैं, अपने मुख्यमंत्री साहब को टैग कर सकते हैं, अधिकारियों को टैग कर सकते हैं। अपनी समस्याओं को उन तक पहुंचाने का एक जरिया भी आप लोग कह सकते हैं इसे। और अगर हम लोग ट्विटर के मुख्यालय की बात करें तो आप देखेंगे सैन फ्रांसिस्को, कैलिफोर्निया, संयुक्त राज्य अमेरिका में इसका मुख्यालय देखने को मिलेगा। इवान विलियम्स ट्विटर के सीईओ हैं और इसका आधिकारिक website W W W Twitter dot com और यहाँ से उपभोक्ता साइन अप कर सकते हैं। और अब आप देखिए किसके पास ये हिस्सेदारी आ चुकी है, एलन मस्क के पास। माई माई स्पेस और फेसबुक तथा जिम्बियो की तरह इसके प्रति भी लोगों का में क्रेज बढ़ा है और इसकी लोकप्रियता की वजह यहाँ विश्व की बड़ी बड़ी हस्तियाँ सक्रिय रहती हैं। और ट्विटर ही वह प्लेटफॉर्म है जहाँ बिल गेट्स से लेकर अंबानी, ट्रंप से लेकर मोदी तक सभी बड़े लोग इसका उपयोग भी करते हैं। और ट्विटर की सबसे बड़ी खासियत यह है कि यह लोगों को संक्षिप्त में अपने विचार साझा करने का अवसर उपलब्ध करवाता है। यहाँ आप 160 शब्द सीमा में अपनी बात कह सकते हैं। एक तरह से आप कह सकते हैं कि वो कहते हैं ना, अगर आप लोग सिविल सर्विस और स्टेट पीसीएस की तैयारी करते होंगे तो आंसर राइटिंग आप लोग देखते होंगे कि 100 शब्दों में आंसर लिखिए, 200 शब्दों में आंसर लिखिए, 200 150 शब्दों में आंसर लिखिए। तो याद रखिए, ये कहने का मतलब ये होता है कि कम बातों में आप अपने आप को किस तरह से लिख बता सकते हैं, कोई समस्या लिख सकते हैं। अब आप सोचिए कि अगर आपको लिखना हो तो हज़ार पन्ने में आप लोग लिखते हैं, लेकिन उसे सबसे निष्कर्ष निकाल कर आपको लिखिए। और ट्विटर पर इसीलिए कम शब्द ही लिखने की जगह मिलती है। फेसबुक पर आप देखते होंगे कि आप लोग पूरी किताब लिखते रहते हैं। ट्विटर अकाउंट कैसे बनाए जाते हैं, इस पर भी बात कर लेते हैं। यह बहुत ही आसान है। जिस तरह से आप किसी वेबसाइट अथवा सोशल साइट्स पर अपनी प्रोफाइल क्रिएट करते हैं, इसी भांति भांति आप लोग W W W dot Twitter dot com पर जाकर अपने अकाउंट बना सकते हैं। और यदि आपको पहले से कोई खाता नहीं है तो साइन इन करें अथवा नए अकाउंट के लिए साइन अप पर क्लिक कर इन डिटेल्स को भरना होगा। सबसे पहले आप लोगों को पूरा नाम डालना होगा अपना, अपने मोबाइल नंबर या ईमेल आईडी डालनी होगी और एक मजबूत पासवर्ड डालना होता है। और मेरा ऐसा मानना है, देखिए आजकल आप देखते हैं कुछ भी हैक हो, होता रहता है, तो आप लोग देखिए पहले आप लोग अपना नाम लिख दिया करिएगा, फिर आप देखिए इस तरह के कोई कैरेक्टर चैरेक्टर आप देखिए शब्द लिखा करिएगा कि वो मजबूत हों। और आप देखिए सोच भी नहीं सकते हैं लोग कि इस तरह का पासवर्ड रखा हो, इस तरह का पासवर्ड यूज किया करिएगा। आपने देखा होगा अधिकतर लोग क्या करते हैं, 1 2 3 4 5 रख देते हैं, और इसलिए आप देखते हैं कई बार आता रहता है कि उनका हैक हो गया, ऐसा हो गया, वैसा हो गया। तो मेरा मानना है कि आप लोग कोई अपना नाम लिखिए और उसमें भी कैपिटल नाम डाल सकते हैं कुछ भी, फिर आपकी बात अंक लिख दीजिए 1 2 3, फिर आप लोग कोई आप देखिए एट द रेट लगा सकते हैं, हैशटैग लगा सकते हैं, स्टार लगा सकते हैं। और आप देखते हैं कि एट द रेट के साथ अपना यूजर नेम चुनना होता है जो यूनिक होता है, और आपके पास एक ही, आपके जो यूजर नेम आप बना लेंगे ना वो किसी और के पास नहीं होगा, आपके कोई एक तरह से आप कह सकते हैं कि परमानेंट आपको ही उपलब्ध हो जाता है। अब साइन अप कर क्लिक करते हैं आप लोग और अपने मोबाइल नंबर या ईमेल पर आप देखते होंगे कि एक प्रमाणीकरण कोड भी आता है, उसके जरिए आप लोग उसे अकाउंट में डालना होता है और एक्टिव कर लेते हैं आप लोग। ट्विटर कितना सुरक्षित है, क्योंकि आप सभी जानते हैं कि हमारे देश के जो भी ट्विटर हैं वो हैक भी होते रहते हैं। कभी आप लोगों ने सुना होगा कई राज्यों के सीएम के सीएम ऑफिस के भी आपने देखा है ट्विटर हैक हो गया, सीएम साहब का भी हैक हैक हो गया, कई बड़ी बड़ी हस्तियों का भी है वो हैक होता रहता है। कई बार बड़ी बड़ी सेलिब्रिटीज के ट्विटर अकाउंट हैक कर दिए जाने की समाचार मिलते रहते हैं। ऑफिसिंग साइट के जरिए आपके किसी भी सोशल साइट के लॉग इन डाटा व्यक्तिगत जानकारी में सेंध लगाई जा सकती है। साइबर क्राइम के क्राइम के तहत आने वाले उन क्रियाओं के द्वारा कुछ लोग फेक लिंक्स बनाकर यूजर्स को भेजते हैं और वो ओपन करके करने पर ट्विटर जैसी साइट खुलती है और अपना लॉग लॉगिन डाटा डालने को कहती है। वाकई में वो हैकर्स की साइट्स ही होती हैं। लोगों को साझा दिलाने के लिए उनकी विशेष प्रकार से डिजाइन की जाती है। एक बात और आपको बता दूं, हमेशा अपना मजबूत पासवर्ड रखिए और अज्ञात कोई भी लिंक अगर आपको एसएमएस के द्वारा किसी भी तरह से प्राप्त होती है तो वहां आप लोग मत खोलिए अपना ट्विटर, या आप लोग कुछ भी उसका ओपन ही मत करिए। कई बार आप देखते हैं कि आपके बैंक से पैसे हट चले जाते हैं, आप लोग जैसे ही उस पर क्लिक करते हैं उस लिंक पर, तो ये ज़रूर आप लोगों को ध्यान देना होगा। ट्विटर की नॉर्मल चीज़ों की इंफॉर्मेशन यानी कि जानकारी भी आप लोगों को होना चाहिए। सबसे पहले हम लोग यूजर नेम के बारे में बात कर लेते हैं। आप देखते होंगे कि जैसे आपका नाम कुछ भी है, आप एक्स वाई जेड आपका नाम है, तो आपने देखा होगा एट द रेट रहता है, फिर एक्स वाई जेड आप लोगों को देखने को मिलेगा। ट्विटर पर जितने भी लोगों के नए अकाउंट बनाए, आपको उन अकाउंट के यूजर्स के पहले एट द रेट का निशान लगा हुआ दिखाई देगा और जब आप ट्विटर पर अपना अकाउंट क्रिएट करते हैं तो आपको भी यह निशान प्राप्त होता है। जैसे आप लोग एलन मस्क का देख लीजिए, देखिए एट द रेट लगा हुआ है एलन मस्क, और इन्होंने ज्वाइन किया हुआ था 2009 में। आप समझ सकते हैं बहुत पुराने यूजर हैं। तो इस तरह से आपका एट द रेट लगाकर यूजर नेम बन जाता है। ट्वीट की ट्वीट्स की बात करें तो जब आप ट्विटर के पोस्ट वाले सेक्शन के नीचे दिए गए बॉक्स में कुछ भी टाइप करते हैं या फिर लिखकर पोस्ट करते हैं तो उसे ट्वीट कहा जाता है। ट्वीट के हिसाब से आप अधिकतम 160 शब्दों में ट्वीट कर सकते हैं और ये बढ़ती रहती है। रीट्वीट क्या होता है? जब आप ट्वीट पर अपने अकाउंट पर कोई ट्वीट ट्वीट करते हैं और किसी व्यक्ति को आपको ट्वीट को रिप्लाई करना होता है या फिर आपको आपकी ट्वीट को रेफरेंस के तौर पर इस्तेमाल किया किया करना होता है तो वह रीट्वीट रीट्वीट का इस्तेमाल करता है। आप चाहें तो किसी दूसरे व्यक्ति के द्वारा ट्वीट किए गए ट्वीट को रीट्वीट भी कर सकते हैं। मुझे लगता है कि फेसबुक आप सभी लोग उपयोग करते होंगे। आपने देखा होगा कि ट्वीट का मतलब सीधा सा हो जाता है कि आप लोग उस पर पोस्ट लिखते हैं और शेयर कर देते हैं। लेकिन आपने देखा होगा कोई चीज़ आप लोगों को कोई पोस्ट, कोई स्टेटस अच्छा लग रहा है, कोई वीडियो अच्छा लग रहा है, तो आप लोग क्या करते हैं कि शेयर कर देते हैं। तो उसी तरह से आप देखिए किसी ने अगर ट्वीट किया हुआ है और वो अच्छी लग रही है आपको जानकारी, तो आप लोग क्या करते हैं कि रीट्वीट कर देते हैं और एक तरह से शेयर ही उसे मान लीजिएगा। फिर आप देखेंगे हैं कि इस पर फॉलोअर्स और फॉलोइंग फॉलोइंग भी रहता है। ट्विटर पर आपको अपनी खुद की प्रोफाइल पर फॉलो बटन तो मिलता ही है, साथ में जितने लोग ट्विटर का इस्तेमाल करते हैं उनकी प्रोफाइल भी भर उन्हें फॉलो का बटन प्राप्त होता है। इस प्रकार लोग इसके जरिए जरिए का इस्तेमाल करते हुए एक दूसरे को फॉलो कर सकते हैं। जब आप किसी को फॉलो करते हैं तो उसे फॉलोइंग का मैसेज प्राप्त होता है और जब कोई आपको फॉलो करता है तो आपको फॉलोइंग का मैसेज प्राप्त होता है। और आपकी आईडी को जितने भी लोग फॉलो करते हैं उन्हें आप अपना फॉलोवर कह सकते हैं और जिनकी आईडी को आप फॉलो करते हैं वह आपको अपना फॉलोवर कह सकते हैं कि आप उन्हें फॉलो कर रहे हैं। जैसे यहाँ देखिए आप लोग 113 14 इनके फॉलोइंग हैं, यानी कि इन्होंने फॉलो किया हुआ है। इक्यासी दशमलव तीन मिलियन इनके फॉलोवर्स हैं, यानी कि इन्हें किसी और ने फॉलोवर फॉलो किया हुआ है। हैशटैग भी आप लोग देखते रहते होंगे और मुझे लगता है कि आप लोग कई बार हैशटैग ट्रेंड भी करवाते रहते हैं। तो जब हम ट्विटर पर कोई पोस्ट लिखते हैं तो आवश्यकता के अनुसार हम इसका इस्तेमाल करते हैं। बता दें कि यह एक प्रकार के ग्रुप की तरह वर्क करता है जिसमें लोग उस सब्जेक्ट पर डिस्कशन करते हैं जिसका हैश होता है। हैशटैग यूज कर करके आप उस चर्चा में अपनी बात पहुंचा सकते हैं। इसके अलावा ट्विटर ट्रेंड में अपनी बात को लाने के लिए भी इसका इस्तेमाल किया जाता है। कई बार आपने देखा होगा कि हमारे देश के जो विद्यार्थी रहते हैं उनकी परीक्षा टाइम से नहीं हो रही होती है, आपने देखा होगा उनका रिजल्ट नहीं होता है, या आप देखिए धांधली होती है तो वो भी ट्विटर पर ट्रेंड करवा देते हैं हैशटैग लगाकर। तो उसी की बात हो रही है। ट्विटर कैसे चलाएं ये भी बता देता हूँ। स्मार्टफोन यूजर्स करने वाले कोई भी व्यक्ति ट्विटर अकाउंट को ऑपरेट कर सकता है। नीचे ट्विटर एप्लीकेशन की सहायता से आइए यह समझते हैं। जैसे आप देख, सबसे पहले आप देखेंगे होम पेज और ट्विटर एप्लीकेशन को ओपन कर, करने के बाद होम सबसे पहले आपको अपने स्क्रीन पर दिखाई देती है। होम स्क्रीन पर आप आपको बहुत सारे लोगों के ट्वीट दिखाई देते हैं जिसमें से आप किसी व्यक्ति को फॉलो भी कर सकते हैं। और आपको बता दो कि इसे ट्विटर जो आपका एप्लीकेशन है इसे आप लोग प्ले लिस्ट से, सूची से भी डाउनलोड कर सकते हैं प्ले लिस्ट से। फिर आपका सर्च आता है। अगर आपको ट्विटर पर कुछ सर्च करने की आवश्यकता पड़ती है तो आप इस बटन का इस्तेमाल कर सकते हैं। आप अपने दोस्तों को ढूंढने के लिए इसका यूज कर सकते हैं। इसके अलावा किसी भी फेवरेट व्यक्ति की प्रोफाइल को भी आप लोग सर्च कर सकते हैं। नोटिफिकेशन बेल, आपको हर प्रकार की नोटिफिकेशन यहाँ प्राप्त होती है। अगर कोई आपको फॉलो करता है या फिर आपके ट्वीट को रीट्वीट करता है तो उसकी इन्फॉर्मेशन जानकारी भी आपको यहीं मिलती है। मैसेज रिक्वेस्ट, जिन लोगों ने आपको मैसेज भेजे होते हैं वह आपको इस बटन पर क्लिक करने के बाद दिखाई देते हैं। ट्वीट्स बटन, ट्विटर पर ट्वीट करने के लिए लोग इस बटन का इस्तेमाल करते हैं। तो इस तरह की एक सामान्य जानकारी मुझे लगता है कि ट्विटर के बारे में आपके पास पहुंच चुकी है। और कोई भी अगर आप लोगों से क्वेश्चंस करता है ट्विटर के बारे में या आपकी परीक्षाओं में अगर क्वेश्चंस आता है तो मुझे लगता है कि आप लोग एक एक सवाल का जवाब देने की स्थिति में पहुंच गए होंगे। तो चलिए आप लोग यूज करते रहिए, ट्विटर भी यूज करते रहिए, देखते रहिए। और हमारी सरकार की और ट्विटर की काफ़ी लड़ाई होती रहती थी। अब आगे आने वाले समय में किस तरह से इस पर समझौता होता है, क्या होता है, ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा। फिलहाल एलन मस्क ने इस चिड़िया को खरीद लिया है, उनकी हो चुकी है चिड़िया।